Hello children, welcome back you all. आज मैं संस्कृत पाठ्य पुस्तक Shemushi से कक्षा दस पाठ नंबर दो बुद्धिर्बलवती सदा पढ़ाने जा रही हूँ। बुद्धिर्बलवती सदा, बुद्धि जो र की रेफ की मात्रा आ रही है, इसका अगर हम संधि विच्छेद करें तो ये बनेगा बुद्धि ही बलवती, बुद्धि ही जमा बलवती सदा। बुद्धि जिसकी हमेशा बलवान रहती है, जिसकी बुद्धि में हमेशा चतुराई होती है, वो अपने जीवन में सफल हो जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि कोई भी कठिनाई आ जाए तो वह उससे पार हो सकता है। तो इसी तरह की एक शुकसप्ततिः नामक प्रसिद्ध कथा ग्रंथ में से संपादित किया गया है ये जो चैप्टर कि एक पत्नी बुद्धिमती नाम की स्त्री थी जो अपने दो पुत्रों के साथ जंगल के रास्ते से पिता के घर जा रही थी और उसने अपनी बुद्धि की चतुराई से सामने से आए हुए शेर को डराकर भगा दिया। तो आइए एक बार इसके बारे में पढ़ लेते हैं और हमें भी किस तरह से कठिनाइयों से पार होना है। शेर के आने का मतलब है कि कठिनाइयों से पार होना। तो आइए देख लेते हैं चैप्टर। अस्ति देवलाख्यो ग्राम है, देवलाख नाम का एक गांव है। तत्र राजसिंह नाम राजपुत्र वसति स्म, वहाँ राजसिंह नाम का राजपुत्र रहता था। वस्ती स्म, जब भी इस तरह से आ जाए वस्ती लट लकार में और स्म लग जाए तो इसका मतलब है रहता था, पास्ट टेंस में चले जाओगे। वस्ती स्म को अगर हम लंग लकार में लिखें तो आ जाएगा अवसत। एकदा केनापि आवश्यक कार्येण तस्य भार्या बुद्धिमती पुत्रद्वयोपेता पितुः गृहं प्रति चालिता। एक बार किसी जरूरी कार्य से उसकी पत्नी बुद्धिमती अपने दोनों पुत्रों के साथ पिता के घर की ओर चल दी। चलिता में कत प्रत्यय है, चल जमा कत, तो चलित चलितम बना, लेकिन चलिता स्त्रीलिंग में बन गया। मार्गे गहन काने कानने सा एकम व्याघ्रम दर्दश, रास्ते में घने जंगल में उसने एक बाघ देखा। सा व्याघ्रम आगच्छन्तं दृष्ट्वा धाष्ट्यात् पुत्रौ चपेट्या प्रहृत्य जगाद। वह बाघ को उसने सॉरी उसने बाघ को आते हुए देखकर धृष्टता से यानी कि ढिठाई से दोनों पुत्रों को चपेट से मारकर कहा। बच्चे जैसे जैसे मैं इनके अर्थ जहाँ जहाँ मेरा पेन चल रहा है मैं उन्हीं उन्हीं के अर्थ बता रही हूँ। क्या है ना कि अगर मैं दो बारी पढ़ती हूँ तो आपके लिए वीडियो लंबी हो जाएगी और आप भी बोर हो जाएंगे, लेकिन अगर आपको कोई लाइन समझ नहीं आती तो आप बैक जाके दोबारा से सुन सकते हैं। इसके साथ साथ वैसे मैं संधि विच्छेद करते हुए बोल रही हूँ, लेकिन फिर भी मैं संधि अलग से भी बताऊंगी। कथम एकैकशो व्याघ्रम भक्षणाय कलहम कुरुत है।
किस लिए एक एक बाघ को खाने के लिए झगड़ा कर रहे हो? अयम एकस्त्वात् द्विभज्य भुज्यताम, यह एक ही अभी दोनों बांट लो। पश्चात अन्यो द्वितीयः कश्चित् लक्ष्यते, इसके बाद दूसरे को ढूंढेंगे, किसी दूसरे को ढूंढेंगे। इति श्रुत्वा व्याघ्रमारी काचिद्यम इति मत्वा व्याघ्रो भयाकुलचितो नष्ट है। ऐसा मानकर, ऐसा सुनकर बाघ को मारने वाली कोई, यह कोई है, ऐसा मानकर बाघ भय से व्याकुल भाग गया, व्याकुल होकर या चिंतित होकर नष्ट है, भाग गया। नष्ट है का मतलब हम वैसे नष्ट हो गया, बच्चे कई बार लिख लेते हैं तो ध्यान रखना यहाँ पे वो डर से भाग गया, इसलिए हम नष्ट का जो पर्यायवाची करेंगे वो हम करेंगे पलायित है। वैसे मैंने ये लिखा हुआ है पेंसिल से, पता नहीं आपको विजिबल हो रहा है या नहीं। य, ये य पलायित है, पलायित है मीन्स भाग गया। निज बुद्ध्या विमुक्ता सा भयात व्याघ्रस्य भामिनी, जिस प्रकार से, जिस प्रकार से अपनी बुद्धि से वह पत्नी, भामिनी मतलब पत्नी, बाघ के डर से विमुक्त हो गई। अन्योपि बुद्धिमान लोके मुच्यते महतो भयात, दूसरे लोग भी इस संसार में बुद्धि से बहुत बड़े डर से विमुक्त हो सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि उसमें दिखाया गया है कहानी में कि शेर से डर गई। शेर जो हमारे आगे जब कभी कोई कठिनाई आ जाती है तो वो हमारे सामने एक शेर के समान होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पैराग्राफ पे चलते हैं। भयाकुलम व्याघ्रम दृष्ट्वा कश्चित् धूर्त शृगालः हसन आह। भय से डरे हुए बाघ को देखकर किसी धूर्त सियार ने हंसते हुए कहा, भवान कुतः भयात पलायित, आप किससे डरकर भाग रहे हैं? व्याघ्रः गच्छ गच्छ जम्बुक, जाओ जाओ सियार, त्वमपि किंचित गूढ़ प्रदेशम, तुम भी किसी गुप्त प्रदेश में चले जाओ। यतो व्याघ्रम हरिति या शास्त्रेष्वते, क्योंकि बाघ को मारने वाली जो मैं, जो मेरे द्वारा शास्त्रों में सुनी गई है। तया अहम हंतुम आरब्ध है, वह मुझे मारने ही वाली थी, परम गृहीत कर जीवितो, परंतु प्राण हथेली पर रखकर उसके सामने से नष्ट है शीघ्रम तदगत है, उसके सामने से शीघ्र ही मैं भाग गया हूँ। शृगालः व्याघ्र त्वया महत् कौतुकम् आवेदितं यन्मान यन्मानुषादापि बिभेषि।
हे बाघ, तुमने ये महान कौतिक, महान कौतुक की बात बताई कि मतलब ऐसा, ऐसी बात बताई कि जो विश्वसनीय नहीं है। यत यन्मानुषुदापि विभेषि, कि तुम किसी मनुष्य से डर गए हो। व्याघ्र प्रत्यक्षम एव मया सा आत्मपुत्राव कैकशो मामतुम कलहाय मानव चपेट्य प्रहरंती दृष्टा। बाघ ने कहा, मेरे द्वारा अपने सामने ही उसने अपने दोनों पुत्रों को एक एक करके मुझे खाने के लिए, माम आतुम मुझे खाने के लिए कलहाए मानव चपेट्या झगड़ा करते हुए दोनों पुत्रों को थप्पड़ मारते हुए, यानी कि थप्पड़ से चपेट्या प्रहरंती थप्पड़ मारते हुए देखा गया है। दृष्टा देखा गया है। दृष्टा में भी कौन सा प्रत्यय? दृष्ट धातु से कत प्रत्यय। अगर आपके पास क्वेश्चन में दृष्टा आ जाए तो आपने क्या लिखना है? दृष्ट धातु से कत प्रत्यय। आ की मात्रा नहीं लगानी क्योंकि ये हमारा स्त्रीलिंग का रूप बना हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। जम्बुके स्वामिन, हे स्वामी, यत्रास्ते सा धूर्ता तत्र गम्यताम। जहाँ वह धूर्त स्त्री है वहाँ चलिए। व्याघ्र बाघ, अरे बाघ, तव पुनः तत्र गतस्य सा समुखम पीक्षते यदि तहि त्वया अहम हंतव्य इति। थोड़ा सा ठीक है, अब विजिबल हो रहा है ना। तुम्हारे फिर से वहां जाने से समुखम पीक्षते, यदि तुम्हारे सामने देख भी ले, मतलब स्त्री तुम्हें देख भी ले, तही तो त्वया अहम हंतव्य इति, तो तुम्हारे द्वारा मैं मारने योग्य हूँ। हंतव्य में कौन सा आ गया? हन धातु से तव्यत प्रत्यय। ये मैं अभी वैसे बताऊंगी और वैसे मैंने ये प्रत्यय की वीडियो भी डाल रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी प्रत्यय, अगर आपने समझने हैं तो। बहुत इजी है, कोई डिफिकल्ट नहीं है, आप सेवेंथ एट्थ नाइन्थ में करके ही आए होगे। आगे देखते हैं व्याघ्र है शृगाल, यदि त्वं माम मुक्त्वा यासि तदा वेला अपि वेला स्यात्। सियार, अरे सियार, यदि तुम मुझे मुक्त करके वहाँ से चले गए, छोड़कर वहाँ से चले गए, तो मेरा वह समय खत्म हो जाएगा, बेकार चला जाएगा। जम्बुक है यदि एवं तही माँ निजगले बदध्वा चल सत्वरम, यदि ऐसा है तो तुम मुझे अपने गले से बांधकर शीघ्र ही चलो। स व्याघ्र तथा कृत्वा काननम ययौ, वह बाघ वैसा ही करके जंगल में दोनों जंगल में चले गए। शृगालेन सहितं पुनरायन्तं व्याघ्रं दूरात् दृष्ट्वा बुद्धिमती चिंतवती। सियार के सियार के साथ फिर से आते हुए बाघ को दूर से देखकर बुद्धिमती सोचने लगी, जम्बुक कृतोत्साहात् व्याघ्रात् कथम मुच्यताम। सियार के इस तरह के उत्साह से बाघ को कैसे छुड़ाया जाए। परम प्रत्युत्पन्नमति सा जम्बुकमाक्षी पंत्यंगुल्याः तर्जय तर्जयन्ती उवाच। परंतु बुद्धिमती ने, उस बुद्धिमती स्त्री ने सियार को आते हुए उंगली दिखाकर, तर्जनी उंगली दिखाकर उवाच कहा, रे रे धूर्त, त्वया दत्तम मह्यम व्याघ्र त्रयम पुरा। अरे धूर्त, तुमने मुझे पहले तीन बाघ देने को कहा। व्याघ्र त्रयम तीन बाघ, मह्यम मुझे, दत्तम देने को कहा, पूरा मतलब पहले। अरे धूर्त, तुमने या तुम्हारे द्वारा पहले मुझे तीन बाघ देने को कहा या कहा गया, क्योंकि इसमें कत प्रत्यय है। विश्वस्याद एकामन्या एकामनीय कथम यासी वदा दुना। विश्वास दिलाकर एक ही, अब मुझे एक ही लाकर कैसे दे रहे हो। इति उक्त्वा धाविता तृणम व्याघ्रमारी भयंकरा। ऐसा कहकर वह भयंकर स्त्री बाघ को मारने वाली उसकी ओर दौड़ी, शीघ्र ही उसकी ओर दौड़ी। व्याघ्रो भी सहसा नष्ट गलबद्ध शृगालक है। बाघ भी अचानक गले में बंधे हुए सियार के साथ भाग गया। नष्ट है, फिर आ गया नष्ट है, तो इसका क्या मीनिंग हो जाएगा? पलायित है। पलायित है मीन्स भाग गया। ये इसका पर्यायवाची भी हो गया और इसका हिंदी अर्थ हो गया भाग गया। एवं प्रकारेण बुद्धिमती व्याघ्रजात भयात पुनरपि मुक्ता अभवत। इस प्रकार से बुद्धिमती व्याघ्रजात बाघ से, बाघ के डर से पुनरपि मुक्ता भवत, फिर से मुक्त हो गई। अतएव उच्यते, इसलिए कहा जाता है बुद्धिर्बलवती तन्वी सर्वकार्येषु सर्वदा। बुद्धि जिसकी बलवान होती है वह सभी कार्यों में हमेशा सफल होता है। तो आइए साथ ही इसका इसका अभ्यास कार्य भी देख लेते हैं। अभ्यास कार्य से पहले एक बारी हम व्याकरण पे नज़र डालते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वर्ड आए हैं जो हमारे, हमें संधि को क्लियर कर देंगे। बुद्धिर बलवती, बुद्धि ही जमा बलवती, इसमें विसर्ग नहीं लगा रखे लेकिन लगेंगे।
देउलाख्यो ग्राम, देउल। देउल आख्य ग्राम दे नहीं रखा, आप लिख सकते हैं ग्राम, अलग लिख सकते हैं। आख्यो का मतलब आख्यो भी लिख सकते हो और विसर्ग भी लगा सकते हो। केनापि, केन जमा अपि, ये भी इसमें थोड़ा गलत दे रखा है, केन जमा अपि, केनापि। पुत्र द्वय उपेता, पुत्र द्वय जमा उपेता। पितुर्गृहम, पितुः जमा गृहम। एकैकशो व्याघ्र, एक जमा एक क्षय, कौन सी संधि आ गई इसमें? वृद्धि संधि आ गई, जमा व्याघ्र। अगर यहाँ पे विसर्ग दे रखे हो तो ही आपने पुट करने हैं। एकस्वात द्विभज्य, एक है, ये जहां पर भी स आ गया यानी कि इसका मतलब विसर्ग आ गया, इसको आपने हटाना है। एक है तावत, तावत द्विभज्य, तो यानी कि तावद, तावद हो गया, देखिए इस तरह से हो जाएगा ये तावद, ठीक है। और नेक्स्ट आया विभज्य। पश्चात अन्यो द्वितीय है, पश्चात का क्या हो जाएगा? व्यंजन संधि में त द का त हो जाएगा और त का द हो जाएगा। पश्चात जमा अन्य जमा द्वि जमा तीय। कश्चित च लभते, कह जमा चित क्या बना? कश्चित, और लभते अलग हो गया। काचित इयम, काचित, काचित त का द हो गया, काचित इयम, और ई मिलके द पे यहाँ पे मात्रा आ गई, और व्याघ्रो आ जाए तो व्याघ्रो भी लिखना है आपको। अच्छा नेक्स्ट इसके साथ है व्याघ्रो भयाकुल चिंतो नष्ट है। तो व्याघ्रो जहाँ पे भी इस तरह से मात्रा आ जाए, जैसे रामो अवदत तो राम है अवदत, ठीक है, ऐसे ही आपने व्याघ्र करना है। अगर आप व्याघ्रो भी लिख देते हो तो कोई गलत नहीं कर सकता। भय, भय जमा आकुल चित है, ये आपने न नहीं लगाना, आकुल चित है जमा नष्ट है लिखना है, ठीक है। उसके बाद आया भयाद व्याघ्रस्य, भयाद का द का त करना है, भयात जमा व्याघ्रस्य। अन्योपि अन्य है जमा अपि, ये पूर्व रूप संधि है, इसको आप विग्रह करोगे तो इस तरह से बनेगा। जहां पर भी आप आ जाइए, मैं बार बार नहीं बताऊंगी। नेक्स्ट देखते हैं बुद्धिमान लोके। वैसे हमारे यहाँ संस्कृत में चंद्रबिंदु कम ही आता है, लेकिन न के लिए चंद्रबिंदु आता है, म के लिए कभी चंद्रबिंदु नहीं आएगा, उसके लिए डॉट ही आएगी ऊपर, अनुस्वार ही आएगा। तो ये हो गया बुद्धिमान, बुद्धिमान जमा लोके। <clears throat> महतो भयात, महत है जमा भयात, भयाकुलम भय जमा आकुलम, कश्चित कह जमा चित, जहाँ पे श आ जाए या स आ जाए उसका विसर्ग लग जाएगा, या फिर रेफ की मात्रा आ जाए। हसन्नहा, हसन जमा आहा, हंसते हुए कहा, बताया था ना मैंने, हसन, हसन्नहा हंसते हुए कहा। किंचित गुड़ किम जमा चित जमा गुड़, यतो व्याघ्रम रीति यतः व्याघ्रमारी इति, तया हम तया जमा अहम। जीवितो नष्ट है, जीवित है जमा नष्ट है। यन्मानुष्यादपि, यत, यत मतलब जो, मानुष्यात मनुष्य से, मनुष्यात जमा अपि।
आसात्म पुत्राव पुत्रावे कश है तो यहाँ पे अ नहीं दे रखा, यहाँ पे दे रखा है सा जमा आत्मपुत्र जमा एक जमा एक। एकशो माम एकशः जमा माम, यत्रास्ते यत्र जमास्ते, सीधी सीधी दीर्घ संधि है। अपीक्षते अपी जमा ईक्षते, अपी इसमें छोटी की मात्रा हो जाएगी और जैसे ही छोटी की मात्रा होगी ईक्षते ईक्षते यहाँ पे आ जाएगा। वेलप्य वेला, वेला जमा अपी जमा वेला, कौन सी संधि आ गई? यण संधि, ठीक है। इसी तरह से आगे देखते हैं पुनरायनताम, क्योंकि अगर आपने चैप्टर चार्ट लिया ना तो आपके चैप्टर में से ही हर एक वर्ड आता है, संस्कृत में कभी भी बाहर से नहीं आता। पुनरायंतम पुनः जमा आयंतम, कृतोत्साहात कृत जमा उत्साहात, गुण संधि आ गई, अ जमा उ मिलकर ओ बन गए। प्रत्युत्पन्नमति प्रति जमा उत्पन्नमति, आक्षी पंत्यंगल उंगल्या आक्षिंती, इसको पहले अलग कीजिए, आक्षिंती अंगुल्या, ई जमा ए मिलकर क्या बना? य बन गया। तर्जयंतुवाच तर्जयंती जमा उवाच। विश्वस्याद्यकम विश्वास्य, यहाँ पे विश्वास्य नहीं दे रखा इसलिए आपने विश्वस्य ही लिखना है, ठीक है। अगर विश्वास्य दे रखा हो तो ही आ की मात्रा लगानी है। विश्वस्य जमा अद्य जमा एकम, वदाधुना वद जमा अधुना, इत्युक्त्वा इति जमा उक्त्वा यण संधि आ गई। व्याघ्रो अपि व्याघ्रः जमा अपि, बार बार बता रही हूँ। पुनरापि र जहां पर भी आ जाए विसर्ग लगाना है, पुनः जमा अपि, चाहे रेफ की मात्रा आ जाए चाहे से आ जाए चाहे शे आ जाए, बस आपको इसका अभ्यास करना है संधि करने का। मुक्ता भवत मुक्ता जमा अभवत, जब भी इस तरह से आ जाए अभवत अपि अवदत तो आपको उसका अवग्रह लाना है। अतएव अतः जमा एव, जब भी एव से पहले विसर्ग आ जाए, जब भी एव आ जाए तो आपको उससे पहले विसर्ग लगाना है, ये विसर्ग संधि में ही है। व्याघ्रम आगच्छनम व्याघ्रम जमा आगच्छन्तम, यहाँ पे आगच्छनम दे रखा है तो ध्यान से लिखना, आगच्छन्तम नहीं आएगा, आगच्छन्तम, आगच्छनम दे रखा है तो आगच्छनम, आगच्छन्तम दे रखा है तो आगच्छन्तम। कथम एक है, कथम जमा एक है, विसर्ग नहीं दे रखे तो आपने भी नहीं लगाने। अयम एक है, अयम जमा एक है, इयम इति, आप इसी तरह से विच्छेद करते हुए बोलिए ताकि आपका प्रोनाउंसिएशन, आपका उच्चारण करेक्ट हो जाए। इयम जमा इति यण संधि है। त्वम अपि त्वम जमा अपि, हंतुम आरब्ध है, आरब्ध है, आपको मात्राओं से अलग करना है, ध्यान रखना। हंतुम अलग हो गया, आरब्ध है अलग हो गया। हंतुम यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, अच्छा सॉरी इसमें हलंत नहीं आएगा, ध्यान रखना। प्रत्यक्षमेव प्रत्यक्षम जमा एव, माम उत्तम, माम जमा अतुम, मुझको खाने के लिए, अतुम का मतलब खाने के लिए। समुख, समुखम पीक्षते, समुखम जमा अपीक्षते, ये संयोग संधि है, संयोग हो रहा है यहाँ पे। जम्बुक माक्षिपंती, जम्बुकम जमा आक्षिपंती, एक मानिए एकम जमा आनिए। तो ये तो हो गई आपकी संधि। सॉल्ट बुक है मेरे पास, तो आइए एक बार इसके क्वेश्चन आंसर समझ लेते हैं ताकि आपकी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो जाए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तरम उत्तरम संस्कृत भाषाया लिखत, भाष्य लिखत। संस्कृत भाषा में लिखने हमें इनके सबके उत्तर। बुद्धिमती केन उपेता पितृ पितुः गृहं प्रति चलिता। बुद्धिमती स्त्री किसको लेकर, किसके साथ पिता के घर चली गई थी, चली गई। बुद्धिमती पुत्र द्वयोपेता, तो केन के लिए हमारा क्या हो जाएगा, पुत्र द्वयोपेता आंसर आया, बाकी सेम रहेगा। उपेता भी दे रखा है, बस यहाँ पे हमें पुत्र द्वयो लिखना है, तृतीय विभक्ति में जाना है, ठीक है। व्याघ्र है किम विचार है पलायित है, बाघ क्या सोचकर भाग गया? काचित इयम व्याघ्रमारी इति विचार है, कि यह कोई बाघ को मारने वाली है, ऐसा विचार करके बाघ भाग गया। लोके महतो भयात क्या मुच्यते, संसार में बड़े डर से कैसे विमुक्त हुआ जाता है? लोके महतो भयात बुद्धिमान मुच्यते, कौन कौन विमुक्त हो सकता है? जो अपनी चतुराई से काम लेगा, जैसे कि आपने खरगोश और शेर की कहानी सुनी हुई है। भवान सॉरी जम्बुक है किम वदन व्याघ्रस्य उपहासम करोति, सियार क्या बोलते हुए बाघ का उपहास करता है? भवान कुतः भयात पलायित है, आप किससे डरकर भाग रहे हो? ऐसा बोलते हुए जम्बुक व्याघ्र से उपहासम करोति, ऐसा बोलते हुए सियार बाघ का उपहास करता है, मजाक करता है। बुद्धिमती शृगालम किम उक्तवती, बुद्धिमती ने सियार को क्या कहा? उक्तवती, ये स्त्रीलिंग में बदल गया, बुद्धिमती उक्तवती, है ना, डीप प्रत्यय से। और वैसे हम देखें तो शा, शानच प्रत्यय से भी, शानच प्रत्यय का ये स्त्रीलिंग है, और अगर आप शानच प्रत्यय से उक्तवान लिखते हो तो डीप प्रत्यय से उक्तवती बन गया, ठीक है। तो साथ साथ प्रत्ययों को मैं बताती जा रही हूँ, कहीं कहीं पे जहाँ पे मुझे याद आ जाता है मैं वहाँ बता देती हूँ। त्वया मह्यं व्याघ्रत्रयं दत्तम, तुमने मुझको पहले तीन बाघ देने के लिए कहा। इति विश्वा विश्वास्य, ऐसा विश्वास दिलाकर अद्य एकम एव व्याघ्रमान्य, आज एक ही बाघ लेकर आए हो। कथम यासी इति बुद्धिमती शृगालम उक्तवती, यह कैसे हो गया, ठहर, बुद्धिमती ने ऐसा कहकर ऐसा सियार को कहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज स्थूल पदम आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरु।
जितने भी हमारे हाईलाइटेड वर्ड्स हैं इनके लिए हमें क्वेश्चन बनाने हैं। तत्र राजसिंहो नाम राजपुत्र है वस्ति स्म। राजसिंहो, जहाँ पे भी ऐसे आ जाए ना, राजसिंह भी अगर यहाँ पे आ जाए तो आपने क्या नहीं लगाना। यहाँ पे बच्चे क्या करते हैं, देखते हैं यहाँ पे राजसिंह दे दिया या राजसिंहो दे दिया, सीधा सीधा क्या लिख देते हैं। होता है बहुत सारे में ऐसा होता है, लेकिन जहाँ पर नाम आ जाए वहाँ पे आपको किम लिखना है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन इज बुद्धिमती चपेट्या पुत्रौ प्रहृतवती। चपेट से, तो यानी कि किससे आ गया? चपेट से तृतीय विभक्ति। चपेट्या लतया, तो हमें इसके लिए क्या यूज करना है? स्त्रीलिंग में जाना है किम के शब्द रूप में, और क्या आ जाएगा? कया। ठीक है। नेक्स्ट वन इज व्याघ्रम दृष्ट्वा धूर्तः शृगालः अवदत्। बाघ को देखकर, तो व्याघ्रम इसके लिए सीधा सीधा क्या लिख दोगे? कम। क्यों टाइम वेस्ट करें, किम का शब्द रूप द्वितीय में चले जाओ। त्वम मानुषात विभेषि, अब मानुषात किस में आ गया? पंचमी में आ गया। तो पंचमी के लिए अगर आपको कस्मात आता है तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो कुतः लिख दो। किससे? क्योंकि जब हम पंचमी विभक्ति में त प्रत्यय लगा देते हैं तो उसका मतलब किससे होता है, चाहे हम वो स्त्रीलिंग में लगाएं चाहे हम पुल्लिंग में लगाएं। जैसे हमें नहीं आ रहा पंचमी का तो हम राम तय लिख सकते हैं, राम से। कक्षा का नहीं आ रहा हमें तो कक्षा तय लिख सकते हैं। तो इसका मतलब ये पंचमी विभक्ति है, ये एक प्रत्यय है, तसिल प्रत्यय, जिसका त शेष बचता है, जो हमारा पंचमी में काम आता है। तो मुझे नहीं पता आपने ये बात सुनी है या नहीं सुनी, लेकिन आप ऐसा कर सकते हैं। ठीक है। अगर आपको नहीं पता चल रहा कि कक्षा से, तो आपको कौन सी लगानी है, कक्षाया नहीं आ रहा, लताया लता से अगर आपको नहीं आ रहा तो आप सीधा सीधा लिखो कक्षातः है, कक्षा से मूल शब्द के साथ त प्रत्यय लगाना है। लता तय लता से हो गया ना स्त्रीलिंग। पुल्लिंग में आता है रामात, लेकिन आपको नहीं आ रही पंचमी, तो आप क्या लिख सकते हैं? मूल शब्द के साथ तय लिख सकते हैं, चाहे ये पुल्लिंग है चाहे ये स्त्रीलिंग है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज पुरा त्वया मह्यम व्याघ्रत्रयं दत्त दत्तम। पहले तुम्हारे द्वारा मुझे तीन बाघ देने को कहा गया, तो मह्यम के लिए क्या आ जाएगा? कस्मई। रट लो ये तो कि चतुर्थी विभक्ति आता ही आपको, चतुर्थी एक वचन आता ही आपको कस्मई लिखना है, मह्यम। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज उदाहरणम अनुसृत्य कर्तरी प्रथमा विभक्तेः क्रियांच क्तवतु प्रत्ययस्य प्रयोगं कृत्वा वाच्य परिवर्तनं कुरुत। अब क्या कह रहा है कि इसका प्रयोग करके, जैसे तया अहम हंतुम आरब्ध है, तो क्या आ गया? तया की जगह क्या आ गया? सा आ गया। ठीक है, सा अहम की क्या, अहम की जगह क्या आ गया? माम आ गया। अब ये तो जो कत प्रत्यय से बनाया गया है तो इसको हमें चेंज करना है, किसमें? क्तवतु प्रत्यय से। जहां पर कत प्रत्यय आता है वहां पे वो हमारा द्वितीय विभक्ति कर्मवाच्य में चली जाती है और जो हमारा कर्ता होता है वो हमारा तृतीया में आ जाता है। तो अब हमें इसको सिंपल बनाना है, तो तया का सिंपल क्या हुआ? सा, और अहम का क्या हो गया? माम। ठीक है, तो यानी कि जो हमारी कर्ता कर्म जो हमारी प्रथमा में चली जाती है वो वापस द्वितीय में आ जाती है। इसी प्रकार से मया का क्या हो जाएगा? अहम, प्रथमा में आ जाओ। पुस्तकम, अब पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानी सेम ही होता है, तो ये हो गया पुस्तकम। अब ये मैं इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि पीछे आंसर दिखाने की बजाय मैं खुद ही लिख सकती हूँ। पठितम की क्या जगह हो गया? पठितवान। पठितवान क्यों किया? क्योंकि क्तवतु प्रत्यय है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, अब नहीं लिखूंगी क्योंकि अब आंसर हमारे सामने है। नेक्स्ट वन इज रामेण भोजनम कृतम। तो क्या हो गया? रामेण का क्या हो गया? रामः भोजनम, वही भोजनम भोजने भोजनानी, प्रथमा द्वितीय सेम होती है इसलिए हमें पता नहीं चल रहा कि यहाँ द्वितीय आ गई, ठीक है ना। और कृतम का क्या हो जाएगा? कृतवान। सीत्या लेख है लिखित है, तो सीत्या का क्या हो जाएगा? सीता। लेख है का अब आ गया ना लेखम, ये प्रथमा चली गई थी लेकिन यहाँ पे सिंपल सेंटेंस में वापस द्वितीय में आ जाओ। और लिखिता का लिखितवती क्यों बना? क्योंकि यहाँ पर स्त्रीलिंग है, तो लिखिता का क्या बन जाएगा? सीता को देख के लिखितवती। नेक्स्ट वन इज अश्विन तृणम भुक्तम, घोड़े के द्वारा घास खाया गया, तो क्या आ जाएगा? अश्व है, तृतीय को छोड़ना हमें सिंपल में आना, अश्व है तृणम भुक्तवान। त्वया चित्रम दृष्टम, त्वया का क्या हो जाएगा? त्वम चित्रम, फिर वही सेम नपुंसकलिंग का रूप है, चित्रम चित्रे चित्राणि, चित्रम चित्रे चित्राणि। तो अगर प्रथमा में लगाई तो भी चित्रम बनेगी, द्वितीय में लगाई तो भी चित्रम, तो हमें ऐसा लग रहा है कि चेंज नहीं हुआ, लेकिन चेंज तो हुआ है। दृष्टम का क्या हो जाएगा? दृष्टवान। ठीक है, नेक्स्ट वन इज, ये मैंने लिख रखे हैं वैसे नंबर क्योंकि वीडियो लंबी ना हो जाए, ताकि तुम्हारा एक ही चैप्टर बड़े अच्छे से हो जाए एक ही बार में। सपोज तुम लोग आउट ऑफ स्टेशन हो, तुम्हें लेसन समझना है, क्योंकि जब हम कोई लेसन समझते हैं, हम जब कुछ शब्द पढ़ते हैं तो हमारे पास बहुत सारे डाउट्स होते हैं और हम अपने पेरेंट्स को तंग करते हैं कि हमें ट्यूशन रख दो। मुझे नहीं लगता कि कोई संस्कृत के बच्चे को कोई ट्यूशन की ज़रूरत है। इतनी सारी यूट्यूब पे वीडियोज़ हैं, आप उन्हें देखिए और अपना काम चलाइए। तो अधोलिखितानि वाक्यानि घटनाक्रमेण संयोजित, अब इसको हमें घटनाक्रम में लिखना है। अब आपने सबने स्टोरी सुनी है, अब आप सभी कर सकते हो। तो सबसे पहले तो हम इन सभी सेंटेंसेस को रीड करेंगे। अब जब तक मैं इनको रीड करूंगी तो और टाइम चला जाएगा। तो हम सबसे पहले फर्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। फर्स्ट सेंटेंस कौन सा आएगा? बुद्धिमती पुत्रद्वयेन उपेता पितुः गृहं प्रति चालिता। सबसे पहले बुद्धिमती स्त्री कहाँ गई थी? अपने दोनों पुत्रों के साथ पिता के घर गई थी। फिर सेकंड नंबर पे क्या है? रास्ते में उसने एक बाघ देखा। नेक्स्ट पे क्या आ जाएगा? बाघ को देखकर उसने अपने पुत्रों को मारते हुए क्या कहा कि अब एक को ही, एक बाघ को ही बांट लो।
फिर क्या आ गया? बाघ ने बाघ ने बाघ को मारने वाली यह कोई ऐसी मानकर भाग गया कि यह कोई ऐसी स्त्री जो बाघ को मारने वाली है, ऐसी मानकर वो भाग गया। और उसके बाद फिफ्थ नंबर पे कौन सी लाइन आई कि सियार उसके उत्साह को, सियार के उत्साह को देखकर बाघ को पुनः देखकर जंगल में जंगल में आ गया। कौन? बाघ। किसके उत्साह को देखकर? सियार के उत्साह के साथ बाघ फिर से जंगल में आ गया। फिर नेक्स्ट क्या हुआ? प्रत्युत्पन्नमति सा शिगालम आशिपंती वाच। उस बुद्धिमती ने उस शिगाल को अपनी ओर आते हुए देखते हुए कहा। और फिर सेवन नंबर पे क्या आ जाएगा? बाघ को देखकर वह दो, सॉरी सेवन नंबर पे कहा गया? तुम तीन बाघ को, तुमने तीन बाघ लाने के लिए कहा, ऐसी प्रतिज्ञा लेकर एक ही ले आए, तो ये सेवन नंबर पे आ जाएगा। और लास्ट लाइन क्या आ जाएगी? गलेबद्ध शिगाल है, शिगाल का है व्याघ्र है पुनः पलायित है, कि गले में बंधे हुए सियार, सियार गले में बंधा हुआ सियार बाघ पुनः लेकर भाग गया, फिर से उसको लेकर भाग गया, क्योंकि बाघ डर गया कि नहीं नहीं ये तो मारेगी। अब नेक्स्ट वन आया संधि या संधि विच्छेदम करो। अब आप ये संधि आप अपने आप कर सकते हो, कोई मुश्किल नहीं है। पितुः गृहम, यहाँ पे विसर्ग नहीं दे रखे, जबकि र की मात्रा आ रही है, यहाँ पे रेफ की मात्रा आते ही यहाँ पे विसर्ग आ जाएंगे। पितुः जमा गृहम। एक एक है, एक जमा एक है, एक जमा एक है। अन्य है जमा अपि, अन्यो अनि, अन्यो अनि नहीं बनेगा, अन्यो अपि बनेगा, ठीक है, अन्यो अपि। इति जमा उक्त्वा इत्युक्त्वा, यत्र जमा आस्ते यत्र आस्ते, ठीक है। इसमें जो गलतियां हैं वो मैं साथ साथ बता रही हूँ ताकि आप लोगों का गलत ना हो जाए। अधोलिखितानां पदानाम अर्थ है कोष्ठकात् चित्वा लिखत। अब हमें यहाँ से देखकर सही अर्थ देने हैं। तो दर्दश का मतलब क्या है? देखा। अब यहाँ पे दर्शितवान नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे क्योंकि क्तवतु प्रत्यय से हमारा दर्शितवान बनेगा ही नहीं, हमारा क्या बनेगा? दृष्ट धातु से क्तवतु प्रत्यय से दृष्टवान बनेगा। जगात का मतलब होता है कहा, तो क्या हो जाएगा? अकथ्यत, जबकि अगच्छत का मतलब होता है गया। ययौ, ययौ का मतलब क्या होता है? गतवान, यानी कि गया। या धातु, या धातु से गतवान। याचितवान का मतलब हो जाएगा मांगा, तो यहाँ पे है गया, ठीक है। अतुम खाने के लिए, तो क्या हो जाएगा? खादितुम। मुच्यते, अतुम हो गया ना, मुच्यते मुक्तो भवती या मग्नो भवती, तो मुक्त हो गया, मुच्यते मुक्त होता है तो मुक्तो भवती। ईक्षते, ईक्षते में क्या आ जाएगा? पश्यति या इच्छति, तो इसमें क्या आ गया? देख रहा है, तो ये ईक्षते गलत दे रखा है, इसमें क्या आ जाएगा? पश्यति।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज पाठात चित्वा पर्याय पदम लिखत। पाठ से चुनकर पर्यायवाची शब्द लिखिए। वनम, अब वनम का क्या हो जाएगा? कानन भी हो सकता है, विपिनम भी हो सकता है, विपिनम भी हो सकता है, और भी कई हो सकते हैं, लेकिन जो याद आ रहा है वो लिख दो। शिगालय का क्या हो सकता है? जम्बू का है। ये मैंने इसलिए लिख दिया क्योंकि नेक्स्ट पे आंसर है, तो नेक्स्ट पे देखने के लिए यहाँ पे आना पड़ेगा। शीघ्रम के लिए हम क्या लिख सकते हैं? शीघ्रम के लिए और क्या होता है? आचिरम भी होता है शीघ्रम का, और एक और भी देर का है तूर्णम। तूर्णम का मतलब भी क्या हो गया? शीघ्रम। पत्नी का क्या हो सकता है? भामिनी, आया था ना लेसन में भामिनी, या फिर भार्या। गच्छसी का मतलब यासी, अभी अभी मैंने आपको बताया था या धातु का मतलब जाना होता है और गम धातु का मतलब भी जाना होता है। तो गच्छसी मध्यम पुरुष एक वचन में दे रखा है, इसलिए हमने यासी भी मध्यम पुरुष एक वचन में लिखना है। नेक्स्ट वन इज चलित है। चलित है सॉरी प्रकृति प्रत्यय विभागम कुरुत। प्रकृति का मतलब होता है धातु और प्रत्यय का मतलब जो पीछे लगाए जाते हैं, विभागम का मतलब अलग करिए। चलित है तो चल धातु से कत प्रत्यय हो गया, पुल्लिंग का रूप है, लेकिन आपने विसर्ग नहीं लगाने कत में, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं कत में विसर्ग लगा देते। जब ये चल धातु अंडर रूट कर दी जाए तो इस अंडर रूट का मतलब है कि ये चल धातु है, तो चल जमा कत क्या बन गया? चलित है। नष्ट है, नश धातु से कत प्रत्यय नष्ट है। आवेदित है, आ उपसर्ग हो गया, विद धातु हो गई और कत प्रत्यय हो गया। ठीक है, आ जमा ई मिलकर क्या बने? ए, इसीलिए बना आवेदित है। आ जमा विद धातु से कत प्रत्यय। दृष्ट में दृष्ट धातु जमा कत प्रत्यय। गतय में गम जमा कत प्रत्यय, पुल्लिंग के रूप बन रहे हैं सारे। हतः में हम हन जमा कत प्रत्यय, ये भी पुल्लिंग का रूप बन गया। पठित है पठ जमा कत प्रत्यय, पढ़ा। लब लब्ध है लब जमा कत प्रत्यय। तो ये आपका लेसन कंप्लीट हुआ। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, एटलीस्ट तीन बच्चों को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि मैं आगे और चैप्टर्स भी डाल सकूं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो या कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके डाउट क्लियर कर दूंगी। और बाय चांस कोई मिस्टेक हो भी जाती है तो मैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर क्लियर कर दूंगी। Okay children, take care, bye bye.